ये गुटबाज है कौन कांग्रेस में? कोई एक तो गुटबाज है ना।
मैं मैं आपकी चावला जी बात से बिल्कुल सहमत हूँ। रंजीत रावत जी जब बीस साल से हरीश रावत जी के साथ काम कर रहे थे, सबसे ज्यादा विश्वसनीय लोगों में से एक थे, क्या उन्हें तब नहीं दिख रहा था कि हरीश रावत जी गुटबाज हैं? अब वो जब उनका कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर मनमुटाव है, वो अलग किसी दूसरे के साथ काम कर रहे हैं, तो आज वो हरीश रावत पर गुटबाजी का आरोप लगा रहे हैं।
ये दूसरा है कौन चौधरी साहब? यही तो मैं पूछ रहा हूं, ये दूसरा है कौन? किस दूसरे के साथ काम कर रहे हैं रंजीत रावत, ये तो बताओ कौन है ये दूसरा?
तो, तो नहीं नहीं वो सब सब सबको पता है किस तरीके से वो काम कर रहे हैं, आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं।
कौन है दूसरा चौधरी साहब? ना ना ना, मुझे बताओ ना, मेरे को नहीं मालूम। नहीं, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता चौधरी साहब, बताओ कौन है दूसरा?
देखिए हरीश, मैं मैं चावला जी ये कहना चाहता हूँ, हरीश रावत जी, हरीश रावत जी जो है, हरीश रावत जी प्रदेश के बहुत मेहनती नेताओं में से एक हैं, और ये बात कांग्रेस के लोग ही नहीं कहते हैं।
दूसरा बताओ मुझे कौन है, मुझे दूसरा बताओ कौन है। चौधरी साहब मैं उनकी मेहनत पर सवाल ही नहीं उठा रहा, मुझे यह बताओ रणजीत रावत कौन से दूसरे नेता के संपर्क में है, कौन से दूसरे नेता के कहने पर यह बयान देते हैं, कौन है वो दूसरा, कौन है?
और, और जब अब वो तो रंजीत रावत ही बेहतर बताएंगे, आजकल वो हरीश रावत जी के खिलाफ बहुत बोल रहे हैं।
आप,
ये सब महत्वाकांक्षा की लड़ाई है, अपनी महत्वाकांक्षाएं पूरी करने के लिए कई बार नेताओं को कटघरे में खड़ते हैं।
मैंने आप आपके कांग्रेस कौन किसके नाक का बाल रहा है मैं सब जानता हूं, मुझे मत बताओ चौधरी साहब।
जी जी
मैं इतना पूछ रहा हूं वो दूसरा कौन है जिसका जिक्र आप कर रहे हो? रणजीत रावत दूसरा कौन है वो जिसका जिक्र आप कर रहे हो? बार कौन है?
ये तो नहीं, मैं ये नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि कहीं ना कहीं किसी, आप पहले तो हरीश रावत जी के साथ थे ना, आज किसी और के साथ होंगे, तभी हरीश रावत जी सवाल उठा रहे हैं।
किसके कहने पर यह बयान देते हैं वो? किसके कहने पर बयान देते हैं? मैं सीधा ये पूछ रहा हूं, किसके कहने पर?
अपने, अपने आप को किसी की नजरों में अच्छा बनाने के लिए, या तो किसी की नजरों में अच्छा बनाने के लिए कर रहे होंगे कि मैं हरीश रावत जी पे हमला कर रहा हूं और देखिए देखिए हरीश रावत जी पे हमला कर रहा हूं और मैं, मैं बहुत अच्छा हूं, आपके, आपका वफादार हूं, ये कर रहे होंगे।
किसकी किसकी नजरों में, किसकी नजरों में, किसकी नजरों में, किसकी नजरों में अच्छा बनाने के?
अब ये तो वही बेहतर बता सकते हैं ना किसकी नजरों में कर रहे हैं ये काम।
आप बता रहे हैं तो आपको मालूम होगा ना
चावला जी, ये काम आदमी तभी करता है जब किसी की नजरों में अच्छा बनने के लिए करता।
किसकी नजरों में।
ये तो, ये तो रंजीत रावत जी बताएंगे वो किसके लिए कर रहे हैं।
अच्छा चौधरी साहब देखिए, चाय तो मुझे शदाब भाई की भी नहीं पीनी और आपकी भी नहीं पीनी है ना सर, जो है मैं तो मुंह पे बोल देता हूं, ठीक है। आप हो गुटबाजी कह रहे हो ना, गुटबाजी क्या होता है? गुटबाजी होता है जहां पर चौधरी जी जैसे लोग गुटबाजी का शिकार होते हैं। आप हैं गुटबाजी का शिकार। बुरी लग रही होगी मेरी बात, लेकिन चौधरी ना ना लिख लिख लो, है ना सत्य?
नहीं नहीं, बुरी नहीं लगी, जो बात सत्य है सत्य है। कार्यकर्ता को नुकसान होता है, मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ,
ना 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 सत्य बोल ना ना सत्य बोला ना मैंने कि आप गुटबाजी का शिकार हुए, टिकट बंटवारे में भी हुए। आप बोलो, कबूल करो, गलत बोल रहा हूं तुम्हें
लेकिन मैंने अपना फर्ज निभाया, पार्टी को जिताने के लिए पूरा काम किया।
ना? हाँ, फर्ज निभाया ना आपने। मैं कह रहा हूं गुटबाजी का शिकार हुए कि नहीं हुए, ईमानदारी से बोलना, दिल पे हाथ रख के।
नहीं, गुटबाजी का शिकार नहीं मैं कह सकता हूं, क्योंकि मेरा, मेरा नाम तो ना प्रीतम सिंह जी ने रखा था, ये सी एल पी लीडर थे, ना प्रदेश अध्यक्ष ने रखा। हरीश रावत जी वहां चुनाव लड़े हुए थे पहले, और रावत जी उस सीट पर लड़े थे, तो हाईकमान ने कहा कि हरीश रावत जी ही तय करेंगे। तो उन्होंने, मैंने उनसे, उनसे अपना निवेदन उनको किया था, पार्टी को भी निवेदन किया, हरीश रावत जी से भी किया था।
आपने बता दिया मुझे चौधरी भाई, आपने मुझे बता दिया ये तीन गुट हावी थे उस समय। लाल कुआं हरीश रावत जी चुनाव लड़े थे, शदाब भाई हरीश रावत जी लाल कुआं चुनाव लड़े थे। जरा ये पता कर लेना बस इतना कि संध्या जब नाम वापस लेने के लिए तैयार हो गई थी सुबह के वक्त नामांकन वापसी के दिन, तो किसका फोन गया था संध्या जी के पास कि उन्होंने कहा ना बाबा ना, मैं नाम वापस नहीं लूंगी? फोन गया था या नहीं गया था यह खुद पता कर लेना। मैंने गलत तो नहीं कहा? चौधरी साहब अब आप मुद्दे पे आओ।
मुझे लगता है कि शायद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ही फोन गया था कि आपको नहीं बैठना है, हरीश रावत को कमजोर करना, हराना।
अच्छा, अब आपने एक बात कबूली शदाब भाई, इन्होंने पंकज जी, कि हाँ गुटबाजी तो थी, जिसका शिकार ये चौधरी साहब खुद भी हुए और हरीश रावत भी हुए। ऐसा नहीं है कि हरीश रावत अछूते रहे, उस गुटबाजी का शिकार हरीश रावत जी भी हुए। छींटे प्रीतम सिंह के पास तक पहुंच गई और रणजीत रावत जिस आग को सेक रहे थे, हाथ जलने के आसार उनके भी हैं। कौन फायदे में रहा, कभी सोचा आप लोगों ने? कौन कौन जिन्होंने शदाब भाई को ठीक चुनाव से पहले स्वीकार किया और ठीक चुनाव के बाद अलविदा कह दिया। असली सियासत के खिलाड़ी, जिन्हें मैं हमेशा बोलता हूं, बिल्कुल शांति के साथ, खामोशी के साथ, वेट एंड वॉच, और फिर उसके बाद फ्रंट फुट पर आकर बल्ला चला दो। One and only Yashpal Arya, जिस जांच के दायरे से निकलना था तो शदाब भाई भाई हो गए, है ना चौधरी साहब। हमने पानी कितना गहरा है उसकी तासीर को पत्थर मार के समझ लिया। ये यशपाल आर्य वाली कांग्रेस होने जा रही है, तो इसलिए पाला बदल लीजिएगा। ये <laughs> और, और आप ही शायद डिबेट में बैठे होंगे, कहा कौन नेता प्रतिपक्ष बनेगा, मैंने कहा।